हाँ नमस्कार दोस्तों, YouTube channel E-TEACHING GURUKUL में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम Amit Kumar Biswas है। आ, इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं अपने youtube journey के बारे में आपसे डिस्कस करूंगा, मतलब आ, आपसे बताऊंगा कि all about my YouTube channel, जिस जो वीडियो का नाम है, तो जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि मुझे जो 1000 सब्सक्रिप्शन कैसे मिला, कितने ड्यूरेशन में मिला और उसमें व्यूज़ कैसे आते हैं और वॉच टाइम कैसे होता है। इसको मैं वन बाय वन आपको बताऊंगा और मैं अपने एक्सपीरियंस को शेयर करूंगा। Actually I am belongs to a teaching line, that means my I am actually working as associate professor in Chhattisgarh state, जो कि सेंट्रल इंडिया का जो इंजीनियरिंग कॉलेज है भिलाई इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, उसमें मैं कंप्यूटर एप्लीकेशन डिपार्टमेंट में वर्किंग में हूँ। और सिंस 2003 से uh, मैं यहाँ जॉब कर रहा हूँ, 2003 नवंबर से जॉब कर रहा हूँ यहाँ पे। और का, और उस ड्यूरेशन पे आ, मैंने बहुत कुछ, मतलब जब इनिशियल लेवल पे मैंने कॉलेज ज्वाइन किया था तो उस समय आ, मैंने Computer Network सब्जेक्ट, जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स का एक सब्जेक्ट था, जिसमें हम उसको मैंने पढ़ाया था। सबसे पहला एक्सपीरियंस था, वो भी सेवन सेमेस्टर स्टूडेंट को पढ़ाना, यानी बहुत बड़ी चैलेंजिंग टास्क होता है एज ए ज्वाइन करने के बाद टीचिंग लाइन फ्रेशर के फॉर्म में। तो उस समय मैंने उसको बहुत अच्छे से लिया और उसको किया। उस ड्यूरेशन पे मैंने uh, 2006 में uh, उसके बाद uh, मैंने धीरे धीरे थोड़ा रिसर्च एरिया में मैंने इन्वॉल्व हुआ। और उसके बाद जो था है टीचिंग लाइन तो मेरा कंटिन्यूएशन पे था। मैंने बहुत सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाए, जैसे Compiler Design, Computer Graphics, और उसके बाद मैंने पहले तो नेटवर्किंग पढ़ाया था, वो भी है। उसके बाद आ, मैंने सी लैंग्वेजेस में भी प्रोग्रामिंग मेरे को बहुत इंटरेस्ट था, तो सी लैंग्वेज में भी मैंने बहुत उसमें वर्कआउट किया। फिर MATLAB Programming मैंने अपने लेवल पे सीखा, किसी और से मैंने मैं हेल्प नहीं लिया क्योंकि मैंने कभी पढ़ा नहीं, लेकिन अपने लेवल पे उसको सीखा। उसके बाद आ, मैं Computer Network में मेरे को इंटरेस्ट था, तो मैं जैसे मैंने बताया कि पहला सब्जेक्ट मैंने एज ए ज्वाइन करने के बाद वही पढ़ाया था, तो इसीलिए उसमें भी मैंने एक्सपीरियंस गेन किया उसमें कैसे होता है। और उसके बाद मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स में सिक्स सेमेस्टर में एक सब्जेक्ट होता है इंटरनेट एंड वेब टेक्नोलॉजी, तो उसमें भी मैंने चार साल से कंटिन्यूएशन में उसको क्लासेस लेता हूँ, तो उसमें मुझे बहुत एक्सपीरियंस हुआ, तो जिससे मैंने उस पर भी आ, अपना वर्कआउट किया। और कुछ ऐप मैंने इससे रिलेटेड जो भी सब्जेक्ट आपको मेंशन किया, इससे रिलेटेड मैंने ऐप डेवलप किए उससे, क्योंकि मैं टीचिंग लाइन में हूँ और मुझे ये कंफर्म है कि मैं अपने ऐप में किस तरीके का कंटेंट इन्वॉल्व कर सकता हूँ। तो मैंने उस तरीके के एज ए टीचिंग लाइन होने के बाद और एंड्रॉयड तो मैंने खुद प्रोग्रामिंग करना सिखाया और अपने एमसीए के बच्चों को मैंने उसको सिखाया है। तो मैं पाँच साल से एंड्रॉयड की प्रोग्रामिंग लेवल तो, तो मैंने रिसेंटली मैंने ये सोचा कि क्यों ना मैं दोनों फील्ड में मैंने एक एक्सपर्टीज़ हो गया हूँ दोनों फील्ड में, तो मैं दोनों फील्ड को एक साथ जोड़ के एंड्रॉयड प्रोग्रामिंग यानी जिसमें ऐप Tutorial ऐप मैं प्रोड्यूस कर सकूँ, जिससे कि लोगों को हैंडी फॉर्म में जो भी लाइब्रेरीज है वो मिल सके। यानी जो भी हमारे पास अवेलेबल बुक है, ई बुक है, यानी एक ई फॉर्मेट में, यानी लोग स्टूडेंट जो होता है अगर किसी चीज़ की याद आ रहा है तो तुरंत उसको निकाल के उसको देख सकते हो, उसके लिए घर में जाके या पेजेस पलटा के देखने की ज़रूरत नहीं उसमें वो। तो मैंने ये चीज़ हमने ट्राई किया और उसके बेस पर मैंने आ, कुछ ऐप भी डेवलप किए हैं, जैसे Compiler Design का ऐप है, Computer Graphics का ऐप है, इंटरनेट एंड वेब टेक्नोलॉजी का भी ऐप है। रिसेंटली मैंने फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर्स का भी ऐप डेवलप किया है, क्योंकि ये फर्स्ट ईयर के बच्चों को मैंने इसी साल पढ़ाया था, 2019 में उसको पढ़ाया था। तो उसके just just duration of during that teaching मैंने उसको डेवलप किया और वो आज बहुत अच्छा सक्सेस है। तो ये जो मेरा YouTube channel है, इनके पीछे इन सभी का हाथ है। मैंने जो ऐप डेवलप किया, मेरा जो एक्सपीरियंस है, मैंने क्या आइडिया लगाया है, उस चीज़ को मैंने यहाँ पे इस चैनल के माध्यम, मतलब ये वीडियो के माध्यम से आपको शेयर करने जा रहा हूँ। तो इसको वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो ही आपको समझ में आएगा कि मैंने किस तरीके का आइडियाज़ प्रोड्यूस किया है और क्या आइडिया मैं प्रोड्यूस करने जा रहा हूँ, तो जिससे कि आपको ये पता चल सके कि अगर आप कोई YouTube channel क्रिएट करते हैं तो आप आपको किस तरह से पेशेंस रखना है, किस तरह से उसमें आप मॉडिफाई करेंगे, आइडियाज़ लगाएंगे, क्या इनोवेटिव आइडिया हो सकता है। जैसे मैंने लगा वैसे ही आप दूसरे तरीके के आइडियाज़ लगा के उसमें काम कर सकते हैं। तो इस दोस्त, दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको समझ में आए कि ये कैसे पॉसिबल है। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं कि किस तरह से मेरा जो youtube journey है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सो फर्स्ट मेरा जो youtube journey है, अगर आप पूरे स्क्रीन में देखेंगे तो नीचे बॉटम में आपको एक जैसे youtube journey है, नीचे बॉटम में आपको दिखेगा two thousand seventeen twentieth of September को मैंने अपना जो जर्नी है वो यहाँ से स्टार्ट किया था। एक चीज़ है दोस्तों कि जब आप YouTube वीडियो चैनल क्रिएट करते हैं तो आपको जीमेल अकाउंट की बात करती है। तो मेरा जो जीमेल अकाउंट है वो 2012 में क्रिएट हुआ था, लेकिन मुझे उस ड्यूरेशन में कोई आइडिया नहीं आया। तो अब ये 2017 में अचानक से मैंने 2012 के बाद 2017 यानी फाइव इयर्स के ड्यूरेशन गैप के बाद मेरा अचानक से ये कैसे आया, तो ये वन काइंड ऑफ मोटिवेशन, यानी इसके पीछे एक छोटी सी कहानी है, कहानी भी नहीं है, एक छोटा सा आ, मतलब मोटिवेशन है। मैं, मैं इसी ड्यूरेशन पे यानी जो 2017 में ही आ, मैंने एक मूक क्लास होती है, यानी जो ऑनलाइन कोर्सेस होते हैं, ऑनलाइन के कोर्सेज इंटरेक्टिव क्लासेस होते हैं, उसका जो होता है ड्यूरेशन स्टार्ट हो गया था। यानी लोग अब अपने जितने भी वीडियो लेक्चर्स है वो ऑनलाइन प्रोड्यूस करते थे और ऑनलाइन ही सारी चीज़ें असाइनमेंट होता था, वहीं असेसमेंट होता था और उसके बेस पर मार्क्स होते थे, स्टूडेंट उससे इंटरेक्ट होते थे। तो उस से रिलेटेड मैंने एक वर्कशॉप अटेंड किया था और उसी वर्कशॉप के ड्यूरेशन में मुझे YouTube चैनल के बारे में आइडिया मिला और मैंने उसी समय उसी वर्कशॉप के ड्यूरेशन पे हमने प्रैक्टिकली हमने एक YouTube चैनल क्रिएट करने के लिए हमको एक टास्क दिया गया था और हमने उस समय टास्क किया और हमारा जो YouTube चैनल है फर्स्ट हम लोगों को बोला गया था बनाइए। तो उस समय मुझे मैटलैब का बहुत बेसिक नॉलेज था, मैंने मैटलैब में बहुत सारे प्रोग्रामिंग किए थे, तो मुझे ऐसा लगा कि मैं मैटलैब से रिलेटेड ज़्यादा कंफर्टेबल हूँ, तो मैंने फर्स्ट वीडियो बनाया जो आपके स्क्रीन में दिख रहा है, मैटलैब ऑपरेशंस। तो उस समय मैं मैटलैब ऑपरेशन का छः मिनट का एक वीडियो बनाया था। आ, तो उस ड्यूरेशन में मैंने वीडियो बना के इसको अपलोड किया था। तो इस तरह से मेरा जर्नी स्टार्ट हुआ सितंबर ट्वेंटी टू थाउजेंड सेवनटीन। तो इसी तरह से आप भी आ, अपना जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं, जब भी आप चाहे तो उसको स्टार्ट कर सकते हैं। इसके बाद देखिए कि मेरा जो सब्सक्रिप्शन है वो कैसे बढ़ा, उसको इसमें देख सकते हैं। तो यहाँ पे डिटेल जो गूगल एनालिटिक्स है वहाँ से डेटा को लिया गया है। जैसे यहाँ दिखाया गया है कि 2017 से लेकर टिल डेट ट्वेंटी ऑफ जून 2020 तक के जो डेटा है वो आपको यहाँ शो हो रहा है। तो यहाँ पे जो आप डेटा देख सकते हैं कि मेरा जो सब्सक्रिप्शन है, सबसे पहला जो सब्सक्रिप्शन है वो आप देख सकते हैं कि कब मिला, यानी वो जो फर्स्ट ड्यूरेशन है 2017 से 18 के बीच का ड्यूरेशन, और 2018 से 19 के बीच के ड्यूरेशन में देखिए मेरा सब्सक्रिप्शन 267 था। तो देखिए कि पहले साल में मेरे पास सब्सक्रिप्शन 120 थे। लोग कई समय यही बोलते हैं कि YouTube चैनल जैसे स्टार्ट करते हैं तो हज़ार दो हज़ार सब्सक्रिप्शन हो जाते हैं। तो देखिए दोस्तों, मेरा जो YouTube चैनल है वो totally educational based YouTube channel है। तो अगर आप एजुकेशनल बेस्ड YouTube चैनल की बात करें तो आप समझ सकते हैं कि आपके कितने कैंडिडेट हो सकते हैं, यानी आपके चैनल को कौन देखेगा। तो जनरली हर कोई तो देखेगा नहीं, वही देखेगा जो एजुकेशन से रिलेटेड हो। तो देख सकते हैं कि फर्स्ट ईयर में मेरा 120 है, सेकेंड ईयर में 267 है, स्लोली इंक्रीज हुआ, बट ड्रास्टिकली थर्ड ईयर में मेरा 852 सब्सक्रिप्शन हो गया। यानी क्यूमुलेटिव फॉर्म में अगर हम देखेंगे तो अगर हम देखेंगे तो 2019 से 2020 के बीच में 852, यानी पहले साल में सिर्फ 120, दूसरे साल में 267, इन दोनों को ऐड करेंगे तो टोटल 2017 से 19 के बीच में मिलेगा। लेकिन अकेले 2019 से 20 के बीच में ये सब्सक्रिप्शन, तो ये जो ड्रास्टिक चेंज हुआ है इसके पीछे एक रीजन है, बहुत छोटा सा रीजन है, वो ये है, मैं 2019 जुलाई से लेके दिसंबर के बीच में बी के फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर के क्लासेस लेना स्टार्ट किया था। तो उस क्लास के ड्यूरेशन पे मैंने देखा कि स्टूडेंट जो होता है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है कंप्यूटर के बारे में जानने के लिए। मुझे ऐसा लगता था कि अगर कोई स्टूडेंट डीपीएस से या फिर कोई ऐसे स्कूल से इंग्लिश मीडियम से पढ़ के आ रहे हैं तो उनका नॉलेज होगा कंप्यूटर के बारे में, लेकिन मैंने ये उस समय ये भी देखा कि उनका नॉलेज तो है बट एग्जैक्ट नॉलेज उनको वहाँ नहीं मिल रहा है। उनको ये नहीं पता था कि कंप्यूटर क्या होते थे, कंप्यूटर में सीपीयू क्या काम करता था। तो मैंने उस फर्स्ट ईयर फर्स्ट ईयर के ड्यूरेशन पे मैंने सिविल इंजीनियरिंग जो स्टूडेंट्स थे उनका मैंने फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर्स का क्लासेस लिया था और उस ड्यूरेशन में मुझे कुछ जानने मिला। तो मुझे ऐसा लगा क्यों ना इनके लिए मैं एक एंड्रॉयड में ऐप बना दिया जाए, क्योंकि ऑलरेडी मैंने दो से तीन ऐप ऑलरेडी अपलोडेड कर चुका था। तो मुझे ऐसा लगा कि अब मुझे एंड्रॉयड में ऐप बनाना चाहिए। तो मैंने एंड्रॉयड में उस ड्यूरेशन पे ऐप बनाया और ऐप बनाने के बाद जो होता है स्टूडेंट में जो होता है सर्कुलेट किया। तो आप नहीं मानेंगे कि इन छः महीने के ड्यूरेशन में मेरा ऐप जो होता है वो 20,000 प्लस डाउनलोड हो गया। मुझे नहीं मालूम कि कैसे हुआ, किस तरह से, यानी ये पता चला कि फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर जानने के लिए बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो बेसिक नॉलेज जानते हैं। तो इस ड्यूरेशन में मैंने ऐप किया। अब टिल डेट मेरा जो ऐप है, अगर मैं अभी की बात करता हूं तो ये वीडियो बनाते समय मेरे ऐप में जो डाउनलोड है वो 50,000 प्लस डाउनलोड हो गया। तो इसका मतलब है मैंने जो प्रीवियस ऐप बनाए थे उसमें जितने डाउनलोड नहीं थे उससे डबल डाउनलोड जो होता है, डबल क्या थ्री टाइम्स डाउनलोड जो होता है मेरे मल्टीपल टाइम, थ्री टाइम्स भी नहीं है, मल्टीपल टाइम डाउनलोड जो होता है इसमें बहुत ज़्यादा। तो उस डाउनलोड डाउनलोड हुए थे। तो उस समय मैंने क्या किया कि उस ऐप में अपने कुछ वीडियो लिंक्स भी डालने लग गए। तो जैसे ही मैंने उसमें वीडियो लिंक्स डाले तो अब लोग जो होता है उस वीडियो लिंक्स को जो होता है देखने लगे। अब जब वो, वो वीडियो लिंक्स वो देखने लगे तो उस ड्यूरेशन पे आ, मेरे वीडियोस में भी व्यूज आने लगे और लोग सब्सक्राइब भी होने लगे। तो इस तरह से एक साल के ड्यूरेशन में, यानी एक साल में मेरा जो होता है ऑलमोस्ट जो होता है 852 सब्सक्राइबर हो गए। तो इस तरह से अगर मैं ऑल टोटल की बात करता हूं तो मेरे जो सब्सक्राइबर है वो आप देख सकते हैं कि 2017 से लेके यहाँ पे आप देख सकते हैं 2017 से लेके अप्रैल 10 तक मेरा 1000 सब्सक्राइबर हो गए, जो यहाँ डिटेल आपको दिया गया है।
ये वॉच टाइम और व्यूज आप देख सकते हो कितने व्यूज हुए, बट ये मेरा एग्जैक्ट है तो जिसमें 1000 सब्सक्रिप्शन। तो जब आपके 1000 सब्सक्रिप्शन होते हैं तो एक चीज आपका ओपन हो जाता है, कम्युनिटी जो आपका पोर्शन होता है उसमें आपका 1000 सब्सक्रिप्शन के बाद कम्युनिटी जो चैनल है या एरिया है वो ओपन हो जाता है, जिसमें आप अपने आइडियाज़ को सेंड कर सकते हो ताकि लोगों को पता चले कि आपने कोई वीडियो अपलोड किया या क्या करने वाले हो, इसके बारे में पता चले। तो इस तरह से आपने देखा कि 1000 सब्सक्रिप्शन मैंने कैसे किया। अब आ जाते हैं, आ, मैंने आपको बेसिक आइडिया दे दिया था कि आ, किस तरह से 1000 जो होता है सब्सक्रिप्शन कैसे है, तो उसका डिटेल यहाँ दिया गया है कि मैंने जैसे फंडामेंटल ऑफ Computer का यूज़ किया है, जैसे प्ले स्टोर में उसका लिंक अवेलेबल है, आप भी इसको डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो इसमें मैंने वीडियो के लिंक्स भी प्रोवाइड किए, एज वेल एज मैंने लिंक्डइन में जब आ, आ, सर्च करना शुरू किया या लिंक्डइन के साथ जब मैं जुड़ने लगा, उसमें जब थोड़ा सा इन्वॉल्व होने लगा तो मुझे पता चला कि बहुत लोग जो होता है रिक्वेस्ट आना शुरू हो गया था बहुत, तो मुझे ऐसा लगा कि उनके साथ जो होता है जुड़ा जाए। तो मैं हर जो भी मेरे को रिक्वेस्ट होता है उनसे मैं हमेशा एक रिक्वेस्ट करता था कि आप मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो उनमें से भी मेरा जो सब्सक्रिप्शन है वो बढ़ा है। और as well as Android app मैंने मल्टीपल एंड्रॉयड ऐप मैंने आप, आपको बताया, तो जिसके कारण से आप देख सकते हैं कि number of subscriber increases by Android app से हुआ था 182 मेरा um, जो होता है उससे एडिशनल, यानी एंड्रॉयड ऐप के थ्रू मुझे 182 सब्सक्राइबर मिल गए। और फिर उसके बाद जो स्टूडेंट के बैचेस थे उसका भी मैंने यूज किया, उनको बोला तो वो जो होता है सर्कुलेट करते हुए आगे बढ़े। तो इस तरह से मैंने एक एग्जांपल दे रहा हूं कि how I am currently planning to grow the subscription. अब जैसे मैंने आपको बताया कि फंडामेंटल ऑफ Computer में मुझे ज़्यादा मिलता है, तो जैसे कि मैंने एनालिटिक्स से ये वाला डेटा निकाला जिसमें कि ये बताया गया है कि एक्सटर्नल सोर्सेस कौन से है जो यूट्यूब सर्च में आपके वीडियो को लिया। तो मेरे जो यूट्यूब सर्च में वीडियो है वो फंडामेंटल को, जिसमें 88.3% जो होता है यूट्यूब चैनल से लिया गया है, सॉरी uh, जो एंड्रॉयड ऐप है उसके थ्रू यहाँ पे आए हैं। तो जब उसके थ्रू यहाँ पे आए हैं तो इसका मतलब होता है कि ये मेरे ग्रोथ का कारण बन रहा है। तो अब मैं क्या किया हूँ कि उसमें अब प्लानिंग करने जा रहा हूँ कि मैं अब YouTube चैनल में जो मैंने सॉरी एंड्रॉयड ऐप जो मैंने बनाया उसमें अब मैं साइड बाय साइड अपने वीडियोस को भी इंक्लूड कर दूंगा, ताकि और बाकी जो अदर वीडियोस है उनको भी मैं इंक्लूड करूंगा, ताकि लोग एफओसी की वीडियो को देखें, साथ ही साथ अदर वीडियोस में भी जाके इंटरेस्ट अगर लेते हैं तो उससे सब्सक्रिप्शन मेरा डेफिनेटली बढ़ेगा और साथ में व्यूज एंड जो अदर फॉर्म है वो डेफिनेट मतलब व्यूज भी बढ़ेंगे और वॉच टाइम भी आपका बढ़ेगा। तो ये आपका सिंपल सा डिफाइन किया गया है, ये देख सकते हैं कि किस तरह से ये हुआ है। आप देख देख लीजिए, इसमें इसमें सारा चीजें दी गई कि एफओसी से मेरा जो व्यूज है वो 332 आया, 88 पॉइंट ये आया।
तो हाँ दोस्तों, जैसे मैंने अभी प्रीवियस स्लाइड में आपको बता, बताया कि किस तरह से मेरा ग्रोथ हुआ है, जैसे एफओसी में ज़्यादा ग्रोथ दिख रहा है। तो अब यहाँ पे आपको उसका डिटेल दिख रहा है, उसका जो प्रूफ है यहाँ पे आपको शो हो रहा है। ये मेरा फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर्स है जो कि E-TEACHING gurukul के थ्रू आप फाइंड आउट कर सकते हैं, या फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर अगर आप टाइप करेंगे तो सबसे पहला जो मेरा ही ऐप दिखेगा, क्योंकि जो एजुकेशनल चैनल बेस्ड जो एंड्रॉयड Tutorial ऐप है वो उसमें मेरा एफओसी का सबसे ज़्यादा रैंकिंग हुआ है, यानी इसमें 250 लोग रैंक कर चुके हैं और उसमें उस हिसाब से स्टार मिला है ऑलमोस्ट फोर एंड हाफ, यानी 4.2 4.3 स्टार इसका अवेलेबल है। तो और 50,000 प्लस डाउनलोड हुआ है, जिसके कारण से ये ज़्यादा सक्सेस हुआ। और यही मेरा जो होता है मोटिवेशन है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं खाली यहाँ पे डॉक्यूमेंट अवेलेबल है। अब मैं यहाँ ट्राई कर रहा हूँ कि डॉक्यूमेंट के साथ साथ जो होता है इसके जो वीडियोस है साइड बाय साइड रख दूं, ताकि अगर किसी को कंटेंट से मतलब है तो कंटेंट देखेगा, और किसी को अगर कंटेंट को समझने की जरूरत है तो यहाँ वीडियो, तो यानी साइड बाय साइड दोनों चीजें मिलने से क्या होगा कि वो ऑटोमेटिकली वीडियो एंड कंटेंट जो होता है साथ साथ ही साथ वो देख सकता है। और साथ ही साथ मैं यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ मैं एक लिंक प्रोवाइड करूँगा जो कि मेरे यूट्यूब चैनल यानी वीडियोस के लिए होगा, जिसमें जो बाकी यूट्यूब चैनल यानी जो प्लेलिस्ट है मेरे, वो सारे वीडियोज होता है यहाँ मुझे दिखने लगेंगे। यानी तो अब जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट होगा तो वो उससे रिलेटेड अगर उसको वीडियो दिख रहा है तो वहाँ क्लिक करेगा। तो उसके लिए मैं एक तरीके से ये नहीं बोलूँगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसमें जाइए, ऑटोमेटिकली उनके माइंड सेटअप में आ जाएगा। जैसे ही वो देखेंगे यूट्यूब चैनल सामने है, इसके लिस्ट है, तो वहाँ पर वो जस्ट क्लिक करेंगे और वो वहीं से होगा। तो जिससे कि मेरा जो बहुत सारा काम है बच जाएगा, मुझे बार बार किसी को प्रमोट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यानी किसी को बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, शेयर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जब जब वो एफओसी ओपन करेंगे उस समय उसको अचानक से याद आएगा कि यूट्यूब चैनल में वीडियोस अवेलेबल है। तो इस तरह से मेरा एक आइडिया है जिसको मैं यूज करना चाहता हूँ। So how am making effort to increase the views and watch time, तो ये सारे मेरे प्रूफ है। जितने भी मैंने Tutorial ऐप बनाए हैं उन सब में मैं उनके जो रिलेटेड, उनके करस्पॉन्डिंग जो वीडियोस है उनके लिंक तो प्रोवाइड किए ही है, लेकिन मैं इसके नए वर्जन जो होता है मैं लॉन्च करने जा रहा हूं और उसमें मैं अब क्या कर रहा हूं, सारे के सारे वीडियो लिंक्स जो होता है, प्लेलिस्ट जो होता है अवेलेबल करा रहा हूं, ताकि जब भी कोई पर्टिकुलर ऐप को ओपन करेगा तो उसको मेरे जो वीडियोस के सारे लिंक अवेलेबल मिलेंगे एट द सेम टाइम, जिससे वो कहीं भी जा सकता है। तो ये मैं देख सकते हैं टोटल सात है, ये आठ नहीं है, टोटल सेवन जो होता है मेरे पास अवेलेबल प्ले जो एंड्रॉयड ऐप है वो दिया गया है, आप देख सकते हैं कब कब मैंने इसको क्रिएट किया है। नीचे भी आपको दिखेगा कब मैंने इसको क्रिएट किया है। तो इस तरह से दोस्तों आपको समझ में आया होगा कि मेरा जो जर्नी है वो किस तरह से हुआ है और मैं कंटिन्यू इसमें जर्नी में कैसे करके आगे बढ़ रहा हूँ। और इसी तरीके का आइडियाज़ आपको लगाने हैं, आपको पेशेंस रखना है। मैं आपको सिर्फ एक सिंपल एग्जांपल देना चाहता हूँ। अगर आपने म्यूचुअल फंड के बारे में सुना होगा तो म्यूचुअल फंड के किसी भी एक्सपर्ट से अगर आप पूछ लेते हैं तो वो आपको कभी नहीं बोलेगा कि आपको एक हफ्ते के बाद जो था आपका पैसा जो होता है इंक्रीज होता हुआ दिखेगा, कभी नहीं बोलेगा। वो बोलेगा ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है, आप हो सके तो एक साल के बाद इसको चेक करेंगे तो आप उसको उसमें बेनिफिट दिखेगा। तो उसी तरह से आपका जो एजुकेशनल चैनल होता है वो भी जो होता है इंटरटेनमेंट नहीं होता है उसमें ज़्यादा, तो इसीलिए उसमें पेशेंस वही रखता है जो कि एजुकेशन से रिलेटेड इसको जो कि जो कंप्यूटर सब्जेक्ट जो लेके पढ़ रहे हैं उनके लिए ये बना हुआ है। तो इसके लिए ये लॉन्ग टाइम इन्वेस्टमेंट है, यानी एक तरीके से म्यूचुअल फंड की तरह काम करता है और आपको म्यूचुअल फंड की तरह ही सोच के पेशेंसली रखना है। आप ये नहीं बोलोगे कि मेरे एजुकेशन मैं, मैं कोई वीडियो अपलोड किया तो मेरे आज ही हज़ार व्यूज़ आ जाए, जैसे आप बहुत सारे चैनल में देखते हैं, तो ये पॉसिबल नहीं है। लेकिन लॉन्ग टाइम में अगर आप एक साल के बाद उस चैनल को देखते हैं तो आपको डेफिनेटली उसमें इंप्रूवमेंट दिखेगा। आपको 500 600 आपको मिलेगा, लेकिन आपको डेफिनेटली मिलेगा। तो इसीलिए दोस्तों आप पेशेंस रखिए और अपने YouTube चैनल जो होता है अगर क्रिएट करने का आपके पास प्लान है तो आप डेफिनेटली क्रिएट कर सकते हैं और और आगे बढ़ सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। और जो भी रिलेटेड अगर आपसे रिलेटेड कोई स्टूडेंट्स हैं तो उनको डेफिनेटली इसको शेयर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, धन्यवाद, थैंक यू.